Hello everyone, welcome to my channel Yash trending fashion में आपको सिखाऊंगी सिंपल कपड़े से सूट में पाइपिंग कैसे लगाते हैं। गाइस, इसमें ना ही हमें सिंगल बूट चाहिए और ना ही और भी पट्टी कट करनी है। बिल्कुल सीधी डेढ़ इंच चौड़ाई वाली लंबी पट्टी कट करनी है और सिंपली लगा देनी है। और देखिए, ये डोरी वाली पाइपिंग के जैसे ही हमारी सुंदर पाइपिंग लग जाएगी। हम बाजू और साइडों में पाइपिंग लगाएंगे। गाइस, सबसे पहले हम बाजू में पाइपिंग लगा लेते हैं। गाइस, अगर मेरा ये वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए स्टार्ट।
गाइस, हमने ये जो हमारा बाजू का माप था उससे दो इंच एक्स्ट्रा लिया था, डेढ़ इंच नीचे से मोड़ने के लिए और हाफ इंच ऊपर से मोड़ने के लिए, मार्जिन के लिए। और ये जो डेढ़ इंच हमने नीचे से लिया था हम यहाँ पे टिक कर देंगे ऐसे, डेढ़ इंच पे टिक करके। और अब हम इसको ऐसे वो कर लाइन खींच देंगे इसकी। और इस लाइन पे हम ये जो हमने सिंपल कपड़ा लिया है बिना डोरी के हम लेस लगाएंगे। बिल्कुल सिंपल कपड़ा है ब्लैक कलर का, क्योंकि हमने इसके नीचे ब्लैक लूज प्लाजो पहनना है। और ब्लैक लूज प्लाजो कैसे सीलते हैं, cutting करते हैं, उसका भी वीडियो, उस वीडियो का भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहां से देख सकते हैं। अब हम इसको ऐसे करते हैं, ये हमने कपड़ा लिया है एक इंच और इसको हम ऐसे डबल करके मोड़ लेंगे और ऐसे लगाएंगे। यहाँ पे सीधी की सीधे साइड हमने ये लाइन खींची है, निशान लगाया है, और इस पे हम ये ऐसे कर लेंगे। और यहाँ से इस कपड़े को हम थोड़ा सा ऐसे मोड़ेंगे और इसके ऊपर ऐसे चढ़ा देंगे। हमने जितना पाइपिंग पतला रखना है हम उतना ही इसको बाहर निकालेंगे ऐसे, और यहाँ से सिलाई लगाएंगे, यहाँ से पास पास। ये देखिए गाइस, हमने सिलाई लगा लिया है। हमने देखो कितना पतला लिया है, बिल्कुल फिनिशिंग से ये आ गया है। और अब हम इसको कट कर देंगे।
और गाइस अब हम इसको ऐसे अंदर की तरफ मोड़ देंगे ऐसे। ये देखिए कितना अच्छे से हमारा फिनिशिंग से आया है ये। ऐसे सिलाई लगा देंगे। अगर आप ऐसे प्रेस करके इसको अच्छे से, ये कॉटन का कपड़ा है तो अच्छे से बैठ जाएगा। अगर आपका वैसा कपड़ा है रेयॉन का या अलग से, तो आप यहाँ से बिल्कुल यहाँ से सिलाई लगा दीजिए कपड़े के ऊपर, piping के ऊपर नहीं लगाना, कपड़े के ऊपर पास पास से सिलाई लगा दीजिए। और ये बिना डोरी वाली लेस है, लगाना बहुत इजी है। ये आपको कोई इसका ये बूट चेंज नहीं करना, इसी बूट से आप आसानी से ये लेस लगा सकते हैं। और ये लेस बिल्कुल डोरी के जैसी ही लगती है, बल्कि उससे भी अच्छी फिनिशिंग आती है। ये देखिए गाइस, हमने कितने अच्छे से ये piping लगा ली है। देखिए कितने अच्छे से फिनिश फिनिशिंग से आई है ये piping. ये देखिए गाइस, हमारा ऊपर का जो है सब कंप्लीट हो गया है, गला भी और ये बाजू भी अटैच कर लिया है। अब सिर्फ हमें नीचे से यहाँ साइड से piping लगा के और नीचे से मोड़ना है, उसके बाद हमारा सूट कंप्लीट हो जाएगा। अब हम यहाँ साइड में piping लगाएंगे, इसके लिए हम मार्क करेंगे। इसके लिए हमें ये ध्यान रखना है गाइस, काटते टाइम जब हम cutting करेंगे सूट की तो हमें यहाँ से दो इंच एक्स्ट्रा रखना है यहाँ तक, क्योंकि हमारा piping लग के ऐसे मुड़ेगा और फिर दो डबल बार ऐसे मुड़ेगा ये, इसलिए हमें ये एक्स्ट्रा रखना है। और नॉर्मल बनाना तो आप यहाँ से डेढ़ इंच रख सकते हैं नॉर्मल के लिए। ये देखिए गाइज, हम यहाँ से लेके और यहाँ तक हमने जितना मोड़ना है वहाँ पे हम निशान लगाएंगे ऐसे। और ये हमने उल्टी साइड लगाया है। और अगर आपका कॉटन का कपड़ा है तो आप ऐसे करके जहाँ से हमारा ये सिलाई है वहाँ से ऐसे पकड़ के और इनको दोनों को ऐसे पकड़ के आप ऐसे भी कर सकते हैं। और इसको ऐसे प्रेस कर देंगे, इसको ऐसे प्रेस कर देंगे तो ये हमारा लाइन बन जाएगा और हमें फिर सीधी साइड निशान लगाने में आसानी होगी ऐसे। और हमें चारों तरफ ऐसे ही निशान लगाना सीधी साइड। देखिए गाइज, हमारा ये जो क्रीज है ये दिख रहा है दोनों का, और इसको हम अब सीधी साइड ऐसे लाइन बना देंगे। इस साइड भी ये जो दिख रहा है ऐसे ऐसे ही हम उस साइड भी लगा लेंगे, इस साइड भी ऐसे ही लगा लेंगे। अंदर की साइड हमें निशान लगाने हैं, सेम प्रोसेस। गाइस हमने ये cutting किया है डेढ़ इंच का पट्टी, बिल्कुल सिंपल, ये कोई ओरेबी पट्टी नहीं है, बिल्कुल सिंपल cutting किया है लंबाई में ऐसे। और अब हम इसको ऐसे डबल करेंगे, जैसे बाजू में लगाया है वैसे ही सेम ऐसे डबल करेंगे। और इसको ये जो डबल किया है ये बंद साइड है जो, ये इस तरफ अंदर की तरफ करेंगे और बाहर की तरफ ये ओपन साइड करेंगे। और इसको हम ऐसे, अगर आप साथ साथ में ऐसे नहीं कर सकते, मोड़ सकते, तो पहले इस पे यहाँ से डबल करके मोटा मोटा टाका लगा लीजिए ऐसे करके। और हम हम साथ के साथ कर देंगे इसको, ऐसे लगाएंगे और फिर हम इसको ऐसे मोड़ेंगे थोड़ा सा और फिर हम इसको ऐसे कर देंगे जैसे हमने बाजू में लगाया है, सेम प्रोसेस। हमें जितना रखना है यहाँ पे, जितना पतला रखना है, मोटा रखना है, हम उस हिसाब से रख लेंगे और पास पास से सिलाई लगा देंगे। ये देखिए गाइस, यहाँ से सिलाई लगा देंगे ऐसे करके। ये देखिए गाइस, इस लाइन के ऊपर से हमें ये बिल्कुल ऊपर ऊपर रख के ऐसे और इसके ऊपर ऐसे ये करके पूरे में सिलाई कर देना है। कर देना। अब हमारा जो ये बंद पॉइंट आ गया है, यहाँ से हमें थोड़ा सा यहाँ एक इंच ज़्यादा लेना है और इसको कट कर देना है। फिर इसको हमें ऐसे लगा देना है, यहाँ तक सील देना है ऐसे करके, यहाँ तक सील के ऐसे उतार देंगे हम इसको। सेम हम ऐसे ही इसी प्रोसेस से सेम चारों तरफ लगा लेंगे। ये देखिए गाइज, हमने चारों तरफ ये लगा लिया है ऐसे मोड़ के। अब हम इसको ऐसे अंदर की तरफ मोड़ देंगे उल्टी साइड ऐसे। ये देखिए गाइज, हमारा कितना अच्छे से ये piping आया है। अब आप चाहे तो यहाँ से आप बिल्कुल बारीक बारीक सिलाई लगा सकते हैं इस कपड़े पे, और नहीं लगाना है तो आप यहाँ से सिलाई लगा दीजिए अब ऐसे मोड़ के।
ऐसे मोड़ के यहाँ से आप बड़ा टाका लगा सकते हैं, मोटा मोटा टाका उसको बाद में तुरपाई करने के बाद खोल देंगे। और हमारा अच्छे से ये लग चुका है। ये देखिए गाइस, हमने ये पूरा लगा लिया है, दोनों तरफ कितने अच्छे से आया है। इसमें कोई भी झोल नहीं आया है, बिल्कुल देखो सीधे सीधे ये piping आया है इसका। और अब हम इसको नीचे से मोड़ लेंगे।
ये देखिए गाइस, हमारा सूट कंप्लीट हो गया है। और देखिए बाजू का कितना अच्छे से piping लगा है और साइड का भी कितना अच्छे से फिनिशिंग आया है piping का। और हमने ये गले पे थोड़ा डिज़ाइन किया है, ये बटन लगाए हैं और हमारा ये कंप्लीट हो।
गाइस, अगर मेरा वीडियो पसंद आया है तो
मेरे इस वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। साथ में बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, इससे आपके पास मेरे आगे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन तुरंत पहुंच जाएगा। Thanks for watching my video.